मस्कार दोस्तों उम्मीद है कि आप लोग हमेशा की तरह बहुत ही अच्छे चुस्त तुरुस्त मस्त बिंदास खुस और जिन्द दिल्मन दोस्तों सूखे मेवे में आम तोर पर कई तरह के पूसकत्तों से भरपूर होता है पर यहां जानिए कौन सा सूखा मेवा है जो शरी साथ असर नहीं दिखता है लेकिन बल्कि इसके फाइदे और ज्यादा बढ़ जाते हैं ऐसा ही एक सूखा मेवा है जिसे दूद के साथ पीने पर शरी को सबसे ज्यादा लाग हो बिलता है यह सूखा मेवा खजूर और फाइबर कार्प्स कैल्सियम प्रोटीन विटामिन A C और जिंक फास्वरोस पोटेसियम कापर और भी पाया जाता है दोस्तों दूद और खजूर का एक साथ सेवन करने के लिए दोस्तों तीन से चार खजूर को दूद में राद भर भीगो कर रखा रखा जाता है और अगली सबह इस दूद को पीते हैं और इन भीगे हुए के चाथ होता है रख्जूर मिलाने पर के डिल्सेम के साथ ही सरी को सेलेनियो मैंगनेसियम क्यूह ङो कुछ कि अर्था बिश्चाब भूद के लिए ऩुट चाल केने अश होसे ॉप लुट की कि पाइदा यह कंग की दिक्क्त को फाइदा देती है तो आप इसलिए इसका यूज कर सकते हैं खजूर वाला दूद्ध अगर आप पीते हैं तो दिमाग के लिए भी अच्छा होता है और इसमें विटामिस 6 की आशी खासी मात्रा पाई जाती है जब पूरे दिमाग की शहत के लिए फाइदा बंद होती है और वियाद दास्त को बढ़ने में आपकी खास तोर्व से खजूर जुखा जाते हैं उनसे मदद मिलती है अगर आप भीहत पतले हैं और वजन बढ़ने में सोच रहे हैं तो दूद्ध में खजूर डालकर पीना आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा विकल्प हो सकता है बीगे के शुर वजन बढ़ने में और मसल्स को मजबूत बनाने भी और आपको फिट रखने में बहुत ज़्यादा मदद करते हैं उसके साथ साथ यह दिमाकी संतुलन खो बैटे हैं तो आपके लिए यह काफी ज़्यादा अच्छा विकल्प हो सकता है तो दोस्तों अगर कौन से टापिक पर आपको विडियो चाही तक तक लिए आपका धन्यवाद मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो बेए कि आपका वीडियो कौनत तक देहिकर के लिए हिरता की गहरें उसे प्रेम पूरुक बहुत-बहुत धन्यवाद चाहें जै भारत